आपके सामने मैथ का इस तरह से कोई क्वेश्चन आ जाता है तो आप लोग उसे सेकंडों में कैसे सॉल्व करेंगे? अगर आपके सामने कोई सीरीज दी जाती है तो आप उसे कैसे सॉल्व करेंगे एक बार देख लीजिए। वन अपॉन डिफरेंस ब्रैकेट में one upon first term minus one upon last term. अब इसमें क्या क्या करते हैं, देखिए डिफरेंस किस चीज़ का लेते हैं, जो नीचे की दो संख्याएं हैं उसका डिफरेंस ले लेंगे। तो डिफरेंस कितना आ जाएगा, दो में से एक जाएगा, एक बचेगा, ठीक है। यहाँ पे माइनस और प्लस का निशान नहीं आता, सिर्फ आ जाएगा वन आ जाएगा। अगर यहाँ पे भी देखेंगे डिफरेंस कितना आ रहा है, वन आ रहा है, मतलब अब हर जगह देखेंगे डिफरेंस कितना आ रहा होगा, वन आ रहा होगा। तो डिफरेंस की जगह लिख देंगे वन अपॉन वन लिख देंगे, फिर वन लिख देंगे। फर्स्ट टर्म क्या है, यहाँ पे फर्स्ट टर्म जो होता है वो ये वाला टर्म होता है, ये वाला टर्म हो जाएगा तो वन अपॉन वन आ जाएगा, माइनस लास्ट टर्म क्या होगा, लास्ट टर्म हो जाएगा आपका ये वाला टर्म, ठीक है। इस तरह से लिख देंगे वन अपॉन थर्टीन। इसको जब सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा बेटा आपका बारह बटा तेरह, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा।